Hey guys, this is Pawan and you're watching StudySkillSuccess. Guys, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी स्टूडेंस के साथ NET और JEE 2020 के पॉस्टपॉन को लेकर कुछ एक important information शेर करने वाला हूँ, तो वीडियो को अंतक जरूर देखेगा. Guys, क्या होता है ना, कि किसी भी एक्जाम के postpone के पीछे कुछ major factors होते हैं, वो major factors क्या होते हैं? Number 1 तो यह होता है कि किसी एक्जाम को तभी postpone किया जाता है जब उसको करवाने की जो situation है वो सही नहीं हो. जैसा कि अब चल रहा है, COVID-19 की situation चल रही है और देश की ऐसी हालात नहीं है कि किसी भी एक्जाम को conduct करवाय जाए. Second जो factor होता है, वो यह होता है कि किसी दूसरे एक्जाम की जो exam date है, वो उसके साथ clash होती हो. तो इस दूसरे factor पर मैं आप सभी के साथ बात करूँगा. पहला factors हम अल्रेडी बहुत बार discuss कर चुके हैं, उसको लेकर कुछ जो important है, वो मुद्धा नहीं निकला है, क्योंकि exam date MHRD और NTA दोनों ने announce कर दी है. अब बात करते हैं, second बात पर, कि किसी exam की जो exam date है, उसके साथ clash होती हो. तो ऐसा ही कुछ हुआ है. दो दिन पहले मैंने आप सभी students को एक video दिया था, NIOS, यानि कि National Institute of Open Schooling के class 12th, 10th और 12th के seniors और secondary के examination July 2 August 2020 में होने वाले हैं, और इन्होंने अपना reschedule जारी किया है, यानि कि reschedule release किया है. इस reschedule को release करते ही, कुछ एक important information यहांपे रिकल के आती है, कि इनकी exam date देखिया, सबसे पहले अगर हम JEE की बात करें, तो JEE के आपके exam जो है, वो 18 से 23 जुलाई के बीच होने वाले हैं, 18 से 23 जुलाई, और इनकी अगर exam date देखें, तो Saturday 18 को भी exam है, 20 को भी exam है, 21 को, 22 को 23 को, सिर्फ और सिर्फ 19 तारीक को छोड़ कर जो है, वो इनका exam नहीं है, बाकी everyday इनका exam है, ऐसे में इनकी exam date class हो रही है, और जो बच्चे जो NIOS का exam दे रहे हैं, वो JEE और NEET का exam नहीं दे पाएंगे, तो इसके लिए इसकी postpone की जो possibilities है, वो बढ़ जाती है, अगर हम NEET की बात करें, तो NEET के class तो और नहीं हो रही, नीट की date, यानि कि NEET का exam आपको 26 जुलाई को है, तो 26 जुलाई का इनका कोई exam नहीं है, 23 के बाद, 24 के बाद, 24 के बाद, 27 को इनका exam है, 25 और 26, 25 और 26, दो जो date है, वो प्री रखी गई है, दो date को exam नहीं है, लेकिन 25 और 26 को आपका NEEDuğ के exam है लेकिन NEED के exam भी इनके examination के बीच आ रहा है यarching कि इनका अगर exam center दूर है तो 27 को इनका exam है अगर 26 को यह NEED का exam देने जाएंगे तो exam आपका पाँच बजे खतम होता है शांग को तो एगजां जन्टर इनका थोड़ा दूर हुआ तो यह शाम तक घर पे नहीं लोट पाएंगे और सुभाइ तक गर आप आएगे जो भी श्टूडेंस इक्जाम देने जाते हैं और फिर आते ही अगर इनका NIOS का एक्जाम होगा तो यह NIOS का एक्जाम नहीं दे पाएंगे अगर ये शाम को भी लोडते हैं तो इतना स्ट्रेस हो जाता है NEET जैसे बड़े examination को देने के बाद कि दूसरा कोई भी exam देना थोड़ा possible नहीं होता तो मुद्दा यहां पर यही है मैं यही कहना चाहता हूँ कि NIOS जो National Institute of Open Schooling Board है उसकी जो exam dates है वो NEET और JEE दोनों के साथ clash हो रही है JEE के तो proper clash हो रही है NEET के साथ clash नहीं हो रही लेकिन NEET के exam in examinations के बीच में आ रहा है तो ऐसे में possibilities बढ़ जाती है आपकी NEET और JEE के postpone होने की आपको क्या लगता है कमेंट करके जुरूर बताईएगा और ऐसे ही मेहतफ़ोन अपडेट्स आपको इस चैनल पर मिलते रहेंगे तो चैनल को subscribe करके bell icon को प्रेस जुरूर कर लिजिए आ इस्टाग्राम पर भी आप हम follow कर सकते हैं इस लिंक description में है या आप simply अगर search करेंगे study skill success तो भी account मिल जाएगा अगर NEET के study materials के से लेट कोई भी confusion है तो telegram पर search कीजिए study skill success आपको चैनल मिल जाएगा उस चैनल पर आपको NEET से लेट जितना भी study material है वो मिल जाएगा ठीके बाकी मिलते हैं नेक्ट वीडियो में अब तक के लिए good luck and have a nice day